गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। और आज हम इस वीडियो में गंग राजवंश एवं वारंगल का काकतीय वंश का इतिहास जानेंगे। तो देखिएगा, इससे पहले वाले वीडियो में हमने जो दक्षिणापथ के लघु राजवंश हैं उनके बारे में संक्षिप्त रूप से देखा था। और उसके बाद जैसे हमने देवगिरी के यादव वंश और द्वार समुद्र के होयसल वंश, कदम राजवंश, इन सब के बारे में डिटेल से जानकारी प्राप्त की है। तो देखिएगा, इस वीडियो में हम गंग राजवंश एवं वारंगल का काकतीय वंश के बारे में विस्तृत तौर से अध्ययन करेंगे। ठीक है, तो देखिए पढ़ते हैं गंग राजवंश का इतिहास। कदंबों तथा पल्लवों के राज्यों के बीच आधुनिक मैसूर के दक्षिण में गंगों का राज्य स्थित था। इस स्थान को गंगवंश के साथ लंबे समय तक संबद्ध रहने के कारण गंगवाडि कहा गया। गंगवंश का प्रारंभिक इतिहास अंधकारपूर्ण है। अभिलेखों में इस वंश का प्रथम शासक कोंकणिवर्मा बताया गया है। उसे जाह्रवेय कुल अर्थात गंगा का वंश तथा कावण अथवा काण्वायन गोत्र कहा गया है। उसने कई युद्धों में ख्याति प्राप्त की तथा अपने लिए एक समृद्धिशाली राज्य का निर्माण कर लिया। वह धर्ममहाराजाधिराज की उपाधि धारण करता था, जो उसकी स्वतंत्र स्थिति का सूचक है। कोंकणिवर्मा का समय 400 ईस्वी के आसपास माना जा सकता है। गंगों की प्रारंभिक राजधानी कुवलाल अर्थात कोलार थी, जो बाद में तलकाड हो गई थी। कोंकणवर्मा का पुत्र तथा उत्तराधिकारी माधव प्रथम 425 ईस्वी में हुआ। वह एक विद्वान राजा था जिसे दत्तक सूत्र पर टीका लिखने का श्रेय दिया जाता है। वह सभी शास्त्रों का ज्ञाता था। इसके बाद अय्यवर्मा 450 ईस्वी में शासक बना। वह योद्धा होने के साथ साथ शास्त्र, इतिहास एवं पुराणों का भी ज्ञाता था। उसने तथा उसके छोटे भाई कृष्ण वर्मा के बीच राज सिंहासन के लिए युद्ध हुआ था। अय्यवर्मा को पल्लव नरेश से सहायता मिली। इस संघर्ष के फलस्वरूप गंग राज्य दोनों भाइयों के बीच आधा आधा बांट दिया गया। दोनों ने अपने पुत्र का नाम सिंहवर्मा रखा। उनके काल में भी गंग राज्य का विभाजन कायम रहा। अय्यवर्मा के पुत्र सिंहवर्मा को पल्लव नरेश स्कंद वर्मा ने राजा बनाया था। उसका विवाह कदम्ब नरेश कृष्ण वर्मा प्रथम की बहन से हुआ। परवर्ती लेखों के अनुसार इस विवाह से अविनीत नामक पुत्र हुआ। वह बचपन में ही राज्य का उत्तराधिकारी बना दिया गया। गंग नरेश दुर्विनीत जो 450 से 600 ईस्वी में था, उसने अपने वंश को पल्लवों की अधीनता से मुक्त किया। उसने पुन्नाड अर्थात दक्षिणी मैसूर तथा कोंगू देश की विजय की। उसका चालुक्यों के साथ मैत्री संबंध था।
वह संस्कृत का महान विद्वान था। इसके बाद श्री पुरुष जो 728 से 788 ईस्वी में था, इस वंश का एक महत्वपूर्ण शासक हुआ। इसके समय में कोंगू प्रदेश के ऊपर पांड्यों का अधिकार हो गया तथा वह पांड्यों की अधीनता में शासन करने लगा। उसने अपनी राजधानी मान्यपुर में स्थानांतरित कर दी। श्रीपुर का शासन समृद्धि का काल था। नोलंबवाडी अर्थात चित्तलदुर्ग जिला के लोग उसकी दीनता मानते थे। श्री पुरुष के बाद गंगराज्य की अवनति प्रारंभ हुई अर्थात पतन प्रारंभ हुआ। उसके उत्तराधिकारी शिवकुमार द्वितीय को राष्ट्रकूट ध्रुव तथा गोविंद तृतीय ने पराजित किया और बंदी बनाया। अमोघ वर्ष के काल में नीति मार्ग जो आठ सौ सैंतीस से 870 ईस्वी में था के नेतृत्व में गंगों ने पुनः अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी। कृष्ण तृतीय आठ सौ उनचालीस से नौ सौ सड़सठ ईस्वी इसने पुनः गंग राज्य की विजय की तथा वहां अपने साले भूतुक द्वितीय को शासक बना दिया। इसके बाद गंगवंशी शासक पांड्यों तथा चोलों से लड़ते रहे। चोल शासक राजराज प्रथम ने 1004 ईस्वी में गंगों को जीता तथा उन्होंने चोलों की अधीनता में रहना स्वीकार कर लिया। इस प्रकार क्रमशः गंग राज्य की समाप्ति हो गई थी। ठीक है, अब देखिएगा वारंगल का काकतीय वंश। काकतीय लोग अपने को चोल करिकाल का वंशज मानते थे। इस वंश का पहला ज्ञात शासक बेत प्रथम था, जिसने राजेंद्र चोल के आक्रमण से उत्पन्न अव्यवस्था का लाभ उठाकर नलगोंड हैदराबाद में अपने लिए एक स्वतंत्र राज्य स्थापित कर लिया। उसका पुत्र तथा उत्तराधिकारी प्रोल प्रथम वातापी के पश्चिमी चालुक्यों का सामंत था। उसने चालुक्य नरेश सोमेश्वर प्रथम की ओर से युद्धों में भाग लिया तथा पर्याप्त ख्याति अर्जित कर ली। उसकी सेवाओं से प्रसन्न होकर सोमेश्वर ने अम्बकोंड विषम वारंगल में हनुमकुंड का उसे स्थायी सामंत बना दिया। उसके उत्तराधिकारी बेत द्वितीय जो एक हजार उन्यासी से एक हजार नब्बे ईस्वी में था, ने चालुक्य नरेश विक्रमादित्य से कुछ और प्रदेश प्राप्त किए तथा अपनी राजधानी अमकोंड में स्थापित की। चालुक्य साम्राज्य के विघटन काल में काकतीय वंशी प्रोल द्वितीय ने अपने को चालुक्यों की अधीनता से मुक्त कर लिया तथा गोदावरी और कृष्णा नदियों के बीच के प्रदेश पर अपना एकछत्र शासन स्थापित कर लिया। उसने चालुक्य नरेश तैल तृतीय को पराजित कर बंदी बना लिया, परंतु बाद में उसे स्वतंत्र कर दिया। उसका पुत्र रुद्रदेव एक कुशल योद्धा था। उसने भी तैल को परास्त किया, परंतु यादव नरेश जतुगी ने युद्ध में रुद्रदेव की हत्या कर दी तथा उसके भतीजे गणपति को ग्यारह सौ छियानवे ईस्वी में लगभग बंदी बना लिया था।
रुद्रदेव का छोटा भाई महादेव उसके बाद राजा बना तथा उसने केवल तीन वर्षों तक ही शासन किया। ग्यारह सौ निन्यानवे ईस्वी में जैतुगी ने गणपति को स्वतंत्र कर दिया और वह काकतीय वंश का राजा बना। गणपति अपने वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली राजा हुआ। उसने आंध्र, नेलोर, कांची, कर्नूल आदि को जीतकर अपने राज्य का विस्तार किया तथा साठ वर्षों तक शासन करता रहा। बारह सौ तिरसठ ईस्वी में सुंदर पांडे ने उसे हराकर कांची तथा नेलोर को छीन लिया। गणपति ने अपनी राजधानी वारंगल में स्थानांतरित कर दी थी। गणपति के बाद उसकी पुत्री रुद्राम्बा काकतीय राज्य की शासिका बनी। यादव वंशीय महादेव ने उसे पराजित किया। इसके बाद प्रताप रुद्र शासक हुआ। उसने काकतीय वंश की शक्ति तथा प्रतिष्ठा का पुनरुद्धार किया। उसने अम्बदेव को पराजित कर कर्नूल तथा कुडुपह को पुनः जीता तथा नेलोर पर आक्रमण किया। परंतु 1309-10 ईस्वी के लगभग मल्लिक काफूर ने वारंगल पर चढ़ाई की तथा राजधानी पर घेरा डाला। प्रताप रुद्र वीरतापूर्वक लड़ता रहा, परंतु अंततः उसने मल्लिक काफूर को हाथी, घोड़े तथा अमूल्य रत्न दिए। संभवतः है उन्हीं रत्नों में कोहिनूर नामक हीरा भी था। मुसलमानों के वापस चले जाने के बाद प्रताप रुद्र ने अपना दक्षिणी अभियान प्रारंभ किया तथा नेलोर और कांची की विजय करता हुआ त्रिचनापल्ली तक जा पहुंचा, परंतु उसके सफलताएं कुछ समय के लिए ही थी। तेरह सौ तेईस ईस्वी में मुहम्मद तुगलक ने उसके राज्य पर आक्रमण किया। प्रताप रुद्र पराजित हुआ तथा बंदी बना लिया गया। इसके साथ ही वारंगल का काकतीय राज्य दिल्ली सल्तनत में सम्मिलित कर लिया गया। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने दक्षिण के जो लघु राजवंश हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त की और ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः वीडियो को बार-बार देखें और बने रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे।